दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज हम इरेडा स्टॉक के बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख रहे हैं कि कुछ जो Finance की कंपनियाँ हैं पीएसयूज, जैसे कि पावर Finance कॉरपोरेशन यानी पीएफसी, इसका जो पी रेशियो आप देख रहे हैं सात का है। मार्केट कैप इसकी है एक लाख छब्बीस हज़ार करोड़ के आसपास, यानी कि एक एक्स्ट्रा लार्ज कैप कंपनी है। इसी प्रकार से रेक लिमिटेड है, आरईसी लिमिटेड, और इसका जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है 8.38 का, ये भी एक लाख करोड़ से मार्केट कैप के ऊपर हो गई है। आईआरएफसी अगर देखें तो आईआरएफसी आप सभी को पता होगा, जो लोग हमारे साथ लंबे समय से जुड़े हुए हैं, कि जब बीस रुपये पच्चीस रुपये के मध्य में कई दफ़ा यह टहलता था, उस समय से हम वीडियो बना रहे हैं। तो ये भी करीब चार गुना हो चुका है, एक लाख करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैपिटल हो गई है। इसका जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो 16 के आसपास निकल के आ रहा है। और अभी जो एक कंपनी लिस्ट हुई है जिसका नाम है इंडियन रिन्यूएबल एनर्जी इरेडा, ठीक है, इसका जो स्टॉक प्राइस है सत्तर का हो गया है, जबकि इसका आईपीओ प्राइस था बत्तीस रुपये का पर कैप के हिसाब से, और इसका पी रेशियो जो है 22 का है, और इसकी जो मार्केट कैपिटल है उन्नीस हज़ार करोड़ के आसपास है। आप देखेंगे कि जो भी गवर्नमेंट की कुछ Finance की कंपनियां हैं जो पर्टिकुलर सेक्टर में या किसी पर्टिकुलर मंत्रालय की कंपनियों को Finance करती हैं, जैसे आईआरएफसी सिर्फ रेल मंत्रालय की जो कंपनियां हैं, आरवीएनएल वगैरह या जो उससे संबंधित कंपनियां उनको फंडिंग करती है। पीएफसी वगैरह देखा जाए तो पावर की कंपनियों को Finance करती है, रूरल इलेक्ट्रिक कॉरपोरेशन आरईसी इस प्रकार की कंपनियों को Finance करती है। इंडियन रिन्यूएबल एनर्जी, आप यहाँ पे आश्चर्यचकित हो रहे होंगे कि इनमें से सबसे ज़्यादा वैल्यूएशन महंगी है, और जो मीडियन पी रेशियो निकल के आ रहा है वो है ग्यारह का। तो करीब जब इसका आईपीओ प्राइस आया था तो आप मान के चलिए कि ग्यारह के आसपास ही प्राइस टू अर्निंग रेशियो रहा है। अभी फ़िलहाल इतनी तेज़ी देखी गई है आईपीओ प्राइस में, अच्छा लिस्टिंग गेन मिला, करीब पचास रुपए के आसपास लिस्ट हुई कंपनी। अभी फ़िलहाल बाईस के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पर ट्रेड हो रही है। तो क्या इस वैल्यूएशन पे पीएसयू कंपनी को कंसीडर करना ठीक रहेगा या नहीं रहेगा? तो आज इसी कंपनी पे हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे अपने हिसाब से। सबसे पहले हम जानेंगे कि कंपनी में रिस्क क्या हो सकते हैं और फिर उसके बाद जानेंगे कि लाभ क्या हो सकते हैं। तो रिस्क साइड में अगर हम आ जाते हैं तो सबसे पहले रिस्क में एक वैल्यूएशन, जैसा कि आपने देखा कि हो सकता है कि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी हो, वैल्यूएशन एडजस्ट हो। दूसरी चीज़, जो एंकर इन्वेस्टर्स इसमें इन्वेस्टेड हैं ऑलरेडी, क्योंकि अभी न्यूली लिस्टेड कंपनी है, तो उनका एक पीरियड होता है, एक महीने तीन महीने, इस बीच में वो निकलते हैं जिनको निकलना होगा। उसके बाद चूंकि इरेडा में एक लाभ भी है और एक हानि भी हो सकती है, जैसे कि इनका वैल्यूएशन है, क्योंकि अन्य अपने समकक्ष कंपनियों के मुकाबले थोड़े से महंगे प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे है वैल्यूएशन के हिसाब से।
लेकिन यदि हम देखें तो चूंकि जो इनका व्यवसाय है जो भी फोकस्ड है अक्षय ऊर्जा, सौर ऊर्जा, इस तरह के कंपनियों की, यानी कि जो भी ग्रीन एनर्जी के तहत कंपनियां हैं, चाहे हाइड्रो हो चाहे आपका दूसरे माध्यमों से हो, इन कंपनियों को यह अप टू 90% तक जो है फाइनेंस करती है, चाहे वो प्राइवेट कंपनियां हो चाहे गवर्नमेंट की कंपनी हो। तो जब दोनों प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों तरीके की कंपनियां आ जाती हैं तो एक तरफ जो कंपनी है उसके पास अनेक प्रकार के रास्ते भी खुल जाते हैं कि एक तरफ वो प्राइवेट कंपनियों को भी फंडिंग कर रही है, गवर्नमेंट का लक्ष्य है कि ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीन एनर्जी के तहत जो है हम निर्भर रहें, और दूसरी तरफ वहीं पे एनपीए बनने के चांसेस भी हो सकते हैं। यदि यह देखा जाए तो up to 90% of project cost को ये फंडिंग करते हैं। तो प्राइवेट कंपनी में स्थिति अगर बिगड़ी तो एनपीए के भी चांसेस बन सकते हैं। लेकिन पीएसयूज में क्या होता है, गवर्नमेंट कहीं ना कहीं फंड इन्फ्यूज़ कर देती है क्योंकि प्रमोटर गवर्नमेंट होती है, तो ये भी थोड़ा एक साइड का रिस्क हो जाता है। दूसरी चीज़ ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ अभी उतनी विशेष नहीं है, हम आगे देख लेंगे किस प्रकार के निकल के आ रही है, लेकिन दावा किया जा रहा है जिस प्रकार से अभी फ़िलहाल है तो बहुत पुरानी 35-36 साल पुरानी कंपनी काम कर रही है रिन्यूएबल एनर्जी के तहत, लेकिन तेज़ी या इस सेक्टर को फोकस किया जा रहा है फिलहाल अभी कुछ वर्षों से, तो हो सकता है कि आगे आने वाले समय में इसमें बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखने को भी मिले। और सबसे बड़ा रिस्क तो खैर रिस्क नहीं है, लेकिन लोग समझते हैं कि पीएसयू कंपनी है, ठीक है। तो अब आइए चलते हैं, प्राइस वगैरह देख लेते हैं और समझते हैं कि अभी फ़िलहाल आगे का भविष्य क्या हो सकता है, क्या हमें लाभ मिल सकता है। कुछ हमने कमियां देख ली, जैसा कि आपके समक्ष हमने कुछ चीज़ें रखी, कुछ जानकारी जो शायद नए लोग देख रहे हैं इस कंपनी के बारे में जानने के लिए। तो देखिए हमने इस पे ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था जब ये लिस्टिंग होने से पहले, इसका जब आईपीओ भी आया था तब भी हमने वीडियो बनाया था, लिस्टिंग के डे भी वीडियो बनाया था, लिस्टिंग के दिन भी हमने वीडियो बनाया था। तो हमेशा जो है आप लोगों के समक्ष हमने इस कंपनी के बारे में डिटेल्स रखी। सबसे पहले तो ये एनबीएफसी कंपनी है, आज सत्तर रुपए की प्राइस पे, यानी आज तो मार्केट बंद है, कल फ्राइडे को क्लोज हुआ, और इसका जो आईपीओ प्राइस था वो था 32 का, तो कहीं ना कहीं उससे डबल से भी ज़्यादा हो चुका है। हाई जो बना चुका है, यानी कल ही इसने हाई बनाया था 73.7 का, फिर गिर के बंद हुआ करीब 10.36% के आसपास, जो कि बढ़त रही कल 10% इसमें काफ़ी तेज़ी देखने को मिली। अब वॉल्यूम देखिए कितनी बड़ी तादाद में लोग इसमें ख़रीदारी कर रहे हैं, यानी 23 करोड़ का यहाँ पे वॉल्यूम आया, इससे ज़्यादा का। 10 की फेस वैल्यू है और 29 नवंबर को ये लिस्ट हुई थी, तो आज 9 नवंबर है जब वीडियो बन रहा, करीब 10 दिन होने को हैं। मार्केट कैप हो गई है 19,000 करोड़ के आसपास। बाकी की चीज़ें अगर हम इसमें देखें तो ठीक यहाँ पे रिटर्न आपको सही दिखाई देगा। जब से लिस्ट हुई है, यानी कि लिस्ट हुई तो 50 रुपये के आसपास, तो अच्छा खासा गेन तो दे चुका है, कल ही काफ़ी तेज़ी से भागा था।
तो यहाँ पे आप देखेंगे कि करीब जब से लिस्ट हुई है, लिस्टिंग के बाद थोड़ा ठहरा नीचे ऊपर नीचे होता रहा, फिर अचानक भागा, फिर अपर सर्किट भी लग गया था। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि इकतालीस दशमलव सात शून्य प्रतिशत के आज की डेट में रिटर्न दिखाई दे रहे हैं, यदि किसी ने लिस्टिंग डे वाले दिन खरीदारी की होगी जब ये अपर सर्किट नहीं लगा था। तो नो डाउट काफ़ी अच्छा खासा लोगों को लिस्टिंग गेन यहाँ पे आफ्टर लिस्टिंग भी मिल रहा है, और जिनको आईपीओ में लगा होगा उनको तो खैर उनका अच्छा खासा पैसा तो बन ही गया। लेकिन आईपीओ में क्या होता है, आपके हाथ में नहीं होता, आपको जो भी अलॉटमेंट, एक लॉट लगा, दो लॉट लगा, ये निर्भर करता है कितने लॉट्स लगे, ठीक है। शेयर होल्डिंग में अभी देखा जाए तो मेजर अभी गवर्नमेंट के पास है, मेजरली होल्डिंग 75%, उसके पश्चात इसमें एफ I I's हैं तीन दशमलव नौ पाँच प्रतिशत, उसके बाद डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस हैं eight point two one percent, public है twelve point eight five percent और नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स हैं इसमें पाँच लाख छब्बीस हज़ार, जो कि काफ़ी बड़ी जनसंख्या है यहाँ पे। अब ये बात करें ग्रोथ की, तो सेल्स ग्रोथ जो अभी फ़िलहाल निकल के आ रही है यहाँ पे चक्रवृद्धि दर से देखते हैं तो तीन वर्षों की है फोर्टीन परसेंट। प्रॉफिट ग्रोथ काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, कंपाउंडेड 59% तीन वर्षों की निकल के आ रही है। और रिटर्न ऑन इक्विटी अगर देखते हैं एक लॉन्ग टर्म की 15%। अब जो ओवरऑल सार है कि इस पे हमने कई दफ़ा वीडियो बनाए हैं और कई लोगों की शिकायतें भी रहती हैं कि सर आप कोई स्टॉक भागता है तभी आप वीडियो बनाते हैं, तो ऐसा नहीं है। प्रत्येक स्टॉक को हम फॉलो करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमारी लिमिटेशंस होती है कि एक दिन में एक ही वीडियो आ पाता है, कभी-कभी गैप भी हो जाता है कुछ व्यक्तिगत कारणों से। तो अभी आप देखेंगे कि इस पे हम रेगुलर वीडियो बना रहे हैं, इस पे तो कोई कह ही नहीं सकता कि हमने आईपीओ में भी बनाया, लिस्टिंग के दिन भी बनाया, हमेशा आप लोगों को आगाह किया है ताकि आप अपने हिसाब से, अपने रिस्क के अनुसार आप इसमें पैसा डाल के पैसा बना सके। क्योंकि पहले के जो हमने कुछ प्रयोग किए थे पीएसयूज कंपनी में, जैसे चाहे आरवीएनएल रहा हो, चाहे आईआरएफसी रहा हो, हमारे तमाम वीडियोस पड़े हैं, या फिर कुछ और माजे गांव या और भी अन्य कंपनियां रही, उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है। तो जैसा कि हमने कहा रिस्क साइड में जो हमने आपके समक्ष कुछ चीज़ें रखी इस कंपनी के प्रति कि वैल्यूएशन हो गया, फिर एंकर इन्वेस्टर्स हो गए, फिर एनपीए की स्थिति भी हो सकती है, फिर गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ भी हो सकती हैं, कुछ चेंजेस हो जाए या गवर्नमेंट ना ही आए 24 में, ये सारी चीज़ें रहीं। लेकिन अब अच्छी चीज़ें जानते हैं इस कंपनी के बारे में कि क्या हो सकता है। मुझे लगता है कि जो एनबीएफसी कंपनी है अन्य कंपनियों के मुकाबले तो भले ही चाहे देखा जाए वैल्यूएशन वाइज महंगी हैं, परंतु ये कह के री रेटिंग की जा सकती है। जब एफ I Is की तरफ से बड़ा कैश आ सकता है मार्केट में, तो ऐसी कंपनियों को सबसे पहले चिन्हित करते हैं कि उन्हें एक पीरियड में छः महीने, साल में, दो साल में अच्छा गेन मिल जाए, और उस वजह से हो सकता है कि वो कहना शुरू करें या जो बड़े-बड़े फंड हाउसेज हैं या रेटिंग एजेंसियां हैं इसको री रेटिंग करें कि भाई इसका जो बिजनेस मॉडल है एक तरफ अन्य कंपनियों, अन्य पीएसयू कंपनियों के मुकाबले प्राइवेट कंपनियों को भी फंडिंग करती है और गवर्नमेंट कंपनियों को भी फंडिंग करती है। साथ ही जो इनको फंड उठाना पड़ता है, जो भी अपने बॉन्ड्स वगैरह इशू करती हैं, कमर्शियल पेपर वगैरह रख के, तो अभी क्या हो गया कि गवर्नमेंट की फंडिंग तो इनको मिलेगी, जो भी गवर्नमेंट्स के बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस है लाइक एल हो गई, एस बी आई हो गई या अन्य हो गए, उनकी तरफ से तो इनको फंडिंग भी मिल जाती है, सस्ते में लोन भी मिल सकता है। और अगर मिनी रत्ना से महारत्न की तरफ बन गई तो हो सकता है कि रेटिंग बढ़ने से इनको जो है सस्ते भाव में लोन मिले। तो जो कॉस्टिंग है कि ये पैसा लेके आगे देना, तो इस बीच का जो डिफरेंस है नेट इंटरेस्ट मार्जिन, वो थोड़ा सा मजबूत हो सकता है भविष्य में। तो इस तरीके कुछ अच्छी चीज़ें भी हैं इस कंपनी के साथ। अब मेन चीज़ जो आप सुनना चाहते हैं कि क्या हमें रिटर्न किस प्रकार के मिलेंगे, रिटर्न तो हमने पहले ही बता दिया था कि कंपनी अच्छी है। जो लोग रिस्क लेना चाहते हैं पी एस यूज़ कंपनीज में और डिविडेंड ना पे करे तो ठीक है, ग्रोथ में पैसा लगाए, एन बी एफ सी कंपनी उसी पैसा को फंडिंग करे और उस पैसे से पैसा जनरेट करे, तो ऑटोमेटिक जब अर्निंग पर शेयर बढ़ता जाएगा तो ऑफकोर्स स्टॉक प्राइस भी बढ़ेगा ही बढ़ेगा, बड़े मार्केट कैप की भी हो जाएगी। तो इस तरीके से निवेशकों को फ़ायदा मिलता है कोई अच्छी कंपनी यदि आपके हाथ लग गई। देखिए शॉर्ट टर्म के लिए अगर आप कोई पोजीशन लेना चाहते हैं तो मैं सलाह दूंगा कि दूर ही रहें ऐसी कंपनियों से जो जिनका लक्ष्य हो कि एक दो महीने तीन महीने के लिए लगाना चाहते हो पैसा, तो कुछ भी हो सकता है, कोई भी कारण दे के गिरावट आ सकती है। पूरे भारतीय बाजार में गिरावट आई तो ये भी गिरेगा ऑफकोर्स। आपने देखा नहीं आर एफ सी कितने दिन, कम से कम एक दो साल तक तो वो ऊपर ही नहीं आ रहा था, जबकि बुल रन था। तो इस तरीके से कोई भी कारण हो सकता है। लेकिन जिनका लंबा समय है, जिनका नज़रिया कि छः महीने से ऊपर है, एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल, तो यदि सब कुछ इस कंपनी के फेवर में रहा, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ भी, सेक्टर की ग्रोथ भी बढ़ गई और बाकी और भी सस्ता लोन मिल गया इस कंपनी को, या एफ आई एस की तरफ से पैसा भी बहुत सारा विदेशों से आ गया जो वहाँ पे ब्याज दर में मान लो कटौती होती है, तो इस ऐसी कंपनियों को अच्छा खासा लाभ मिल सकता है। तो निगाह बना के रखें। मैं ऑथराइज नहीं हूँ कि आपको किसी प्रकार की रिकमेंडेशन दूँ कि आप इसमें ख़रीदें या बेचें। हमें लगता है कि साल, डेढ़ साल, दो साल में अच्छा गेन ये कंपनी बना के दे सकती है। और देखा जाए तो अभी भी लिस्टिंग के दिन से ही आपने देखा किस प्रकार के रिटर्न इसने बना के दिए हैं, करीब इकतालीस परसेंट के आसपास के तो अभी दिखाई दे रहे हैं। कोई भी Investing से संबंधित इस कंपनी में निर्णय लें तो ज़रूर अपने वित्तीय सलाहकार से आप परामर्श लें। Thank you for watching this video friends.